सुशान सिंग राजपूत मामले में संदीप शृधर उन्होंने सुशान सिंग राजपूत के अकऊंट की डिटेलर को साजा किया है जिस तरह के बड़े अमाउंट्स बताए जा रहे हैं कि रिया चाकरवती ने सुशान की अकाउंट से यूज किये हैं उनका कहना है कि ऐसा कुछ नहीं था रिया चक्रवती ने सुशान से कुछ हजारों रुपई ही यूज कियोंगे इसके अलावा रिया की मॉम ने सुशान सिंग राजपूत के अकाउंट में 33,000 रुपई एक बार डाले थे क्योंकि वो एक आक्टर है और उनकी लाइफस्टाइल थोड़ी सी महंगी है यही कारण है कि कई बार पैसो की जरूरत पढ़ जाती है इसके लवा सुशान सिंग राजपूत के सीए संदीप ने सुशान सिंग राजपूत के पिछले कुछ ट्रांजक्शंग शेर किये हैं कि कहां कहां बड़ा अमाउंट यूज़ हुआ था उनका कहना है कि सुशान और रिया अकसर साथ में ट्रैवल किया करते थे और सुशांत जो भी खर्चा करते थे वो अपने हिसाब से किया करते थे सुशांत सिंग राजपूत का जादा खर्चा शॉपिंग, किराया और ट्रैवलिंग में हुआ करता था पिछले कुछ ट्रांजेक्शन को हाइलाइट करते हुए संदीप ने बताया कि पिछले साल का जो GST उन्होंने भरा था वो 2.7 करोड था 61 लाग इन्होंने कौन जो की एक टैलेंट मैनेजमेंट कमपनी है उसको भरे थे 2 करोड का टर्म डेपॉजित है सुशान सेंग राजपूद का कोटक महींद्रा बैंक में ये वही बैंक है जहाँ पर कल मुंबई पुलिस गई थी और जहाँ से एक स्टेटमिंट निकाला गया था साथ लाग इनोंने किराया भरा इसके अलावा जो इनका लोनावला वाला फार्म हाउस था उसका किराया था 26 लाख रुपए पचास लाख फॉरिन टूर धाई करोड असम से कैरल तक का टूर 9 लाख रुपए मिलाब फांडेशन को दिये इसके अलावा 4 लाख सम्तिंग रुपए हैं जो की दोनों ने साथ में खर्च किये तो कुछे इस तरह से संदीप शृधर ने खुलासा किया है कि सुशान सिंग राजपूत के बारे में जो उनके फिनैंसेस को लेकर उनकी फैमिली का आरोप है वैसा कुछ नहीं था रिया ने उनके कुछ खास खर्चे नहीं किये बलकि जो भी पैसा सुशान सिंग राजपूत खर्च करते थे वो उनके हिसाब से ही करते थे अब बिहार पुलिस और सुशान सिंग राजपूत के सीए की दोनों की बातों में बहुत बड़ा डिफरेंस आ रहा है और अलग-अलग आ रही है सच्चा ही क्या है ये वक्त के साथ ही पता चलेगी